और फिर उसके चेहरे पे थोड़ी सी टेंशन दिख रही थी, कहता है राहुल जी बीजेपी में गुलामी चलती है, हमारी कोई सुनता नहीं, अच्छा लगे ना लगे, चोईस नहीं होती, राहुल जी बीजेपी में रहकर सहा नहीं चलती है। एक बीजेपी का एंपी मुझे लोकसभा में मिला। बहुत सारे बीजेपी के एंपी पहले कॉंगरेस पार्टी में हुआ करते थे, ये भी कॉंगरेस पार्टी में था। मुझ से, मुझे दूर से देखा, चुपके, डर से, कहता है, राहुल जी, आपसे बात करनी है। मैंने का भाई, क्या बात करनी है, तुम तो बीजेपी में हो। और फिर उसके चहरे पर थोड़ी सी टेंशन दिखरी थी। तो मैंने पूचा, सब कुछ ठीक है क्या। मैंने शोचा साइद, घर में कोई बिमार हो, कोई दुरगटना हो गई हो। मैंने पूचा, सब कुछ ठीक है, क्याता है, नहीं। क्या हुआ। राहुल जी, बीजेपी में रहकर सहा नहीं जाता। मैं हूँ बीजेपी में। मकर, दिल मेरा कॉंग्रेस में है। तो मैंने का भई, दिल तेरा कॉंग्रेस में। शरीर आपका बीजेपी में। मतलब, दिल शरीर को कॉंग्रेस में लाने से डर रहा है। यही हो सकता है। मैंने कहा, मन क्यों नहीं बनता हूँ है। आप MP हो। आप मुझे हिंट दे रहे हो। मन क्यों नहीं बनता। कहता हैं, राहुल जी, बीजेपी में गुलामी चलती है। जो उपर कहा जाता है। वो बिना सोचे समझे करना पड़ता है। हमारी कोई सुनता नहीं है। उपर से ओडर आता है। मतलब जैसे पहले राजा ओडर देते थे। उपर से ओडर आता है। और उसका पालन करना पड़ता है। अच्छा लगे ना लगे। चॉइस नहीं होती।